Hello friends, welcome to Invest Expert. और आज इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं, अगर आप angel broking का एप्लीकेशन यूज करते हैं या तो angel broking में आपने account opening किया है बट यहाँ पे आपको स्टॉक बाय सेल करना नहीं आ रहा है, किस प्रकार से INTRADAY करना है, किस प्रकार से DELIVERY में स्टॉक को बाय सेल करना है, इस वीडियो में आपको पूरा कंप्लीट बताने वाला हूं। तो इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक जरूर देखें ताकि आपको कोई भी डाउट एंड कन्फ्यूजन ना रहे। अगर आप चैनल में पहली बार आए तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन बटन दबाना बिल्कुल ना भूलें ताकि आपको लेटेस्ट से लेटेस्ट वीडियो अपडेट होता रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने angel broking का एप्लीकेशन लॉगिन कर लिया है जो कि देखने में कुछ इस प्रकार से दिखाई देता है। यहाँ पे देख सकते हैं अभी लाइव चल रहा है, जो कि निफ्टी जो है माइनस सिक्सटी में है और यहाँ पे सेंसेक्स माइनस वन फोर्टी टू पे चल रहा है माइनस पे। तो यहाँ पे हम जो है दो चीज़ें आपको पहले जानना जरूरी है कि किस प्रकार से स्टॉक को एड टू वॉच लिस्ट किया जाता है ट्रेड करने के लिए, और दूसरा ट्रेड करने के लिए फंड ऐड करना। तो ये दोनों चीज़ें पहले देख लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए, अगर आपको स्टॉक ऐड करना है ट्रेड करने के लिए तो यहाँ पे है सर्च स्टॉक और कंपनी। तो यहाँ पे आपको जो है जिस कंपनी में ट्रेड करना है सिंपली आपको यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद उस कंपनी का नाम डालना है। जैसे यहाँ पे कोई एक स्टॉक डाल देता हूँ, जुबल फूड। तो जैसे मैंने जुबल फूड लिखा है, यहाँ पे ऊपर आ गया इसका नाम, जस्ट इसमें क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखिए कैश में, फ्यूचर में, ऑप्शन में सभी कुछ आ जाता है। जो सेगमेंट आपको चाहिए उसमें आपको क्लिक करना है। जैसा कि मैं यहाँ पे एनएसई में क्लिक करता हूँ कैश में, ये एड टू वॉच लिस्ट हो गया, सबसे ऊपर आ गया है जुबल फूड। तो यहाँ पे इस प्रकार से आप स्टॉक को एड टू वॉच लिस्ट कर सकते हो, पहला चीज़। दूसरा, अब यहाँ पे फंड ऐड करना है तो सबसे लास्ट कॉर्नर में है फंड का ऑप्शन, यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करते ही देखिए यहाँ पे विड्रॉल और ऐड फंड आता है। ऐड फंड में क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे यहाँ पे अमाउंट डालने के लिए आएगा और नीचे PhonePe, Google Pay, other UPI method, net banking, ये सभी मेथड मिलेंगे। और जो आपने बैंक अकाउंट दिया है account opening के टाइम पे, सेम वही बैंक अकाउंट आपको यूज करना है, तभी वो फंड ऐड हो पाएगा। अदरवाइज अगर आप दूसरा बैंक अकाउंट यूज करेंगे या किसी दूसरे का अकाउंट यूज करेंगे तो फंड ऐड नहीं होगा, वहाँ पे फेल्ड हो जाएगा। इस बात को आप ध्यान रखिएगा। सिंपल यहाँ पे आपको अमाउंट डालना है। अमाउंट डालने के बाद जैसे मैं अमाउंट डालूंगा, यहाँ पे देखिए पाँच हज़ार मैंने अमाउंट डाल दिया। उसके बाद जैसे यहाँ पे कोई भी एक ऑप्शन सेलेक्ट करूँगा, ऑप्शन सेलेक्ट करते ही वहाँ पे लॉगिन हो जाएगा और पेमेंट के लिए हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप फंड ऐड कर सकते हैं और stock add to watch list कर सकते हैं। अब यहाँ पे हम लोग कोई एक स्टॉक में देख लेते हैं। तो यहाँ पे ट्रेडिंग के दो तरीके होते हैं, एक तो होता है INTRADAY और दूसरा तरीका होता है DELIVERY में। INTRADAY में अगर आप ट्रेड करते हैं तो आपका ब्रोकर आपको पाँच गुना का मार्जिन प्रोवाइड करता है। जहां पे आप ट्रेड करेंगे तो आपका प्रॉफिट भी पाँच गुना होगा और लॉस भी पाँच गुना के हिस्सेदार होंगे। तो एक चीज़ याद रखिएगा, share market subject to risk, इस बात को लेकर ही आप ट्रेड करिएगा। दूसरा होता है DELIVERY में। DELIVERY मतलब जब आप किसी भी स्टॉक में ट्रेड करेंगे तो आपको फुल अमाउंट देना पड़ेगा। जैसे यहाँ जुबल फूड है, इसका शेयर की कीमत है छः सौ सत्ताईस रुपये, तो आपको छः सौ सत्ताईस रुपये हर एक शेयर के देने पड़ेंगे। लेकिन उस स्टॉक को आप जब तक रखना चाहो, जब तक आप रखना चाहो रख सकते हो, उसमें कोई भी वैलिडिटी नहीं है। लेकिन INTRADAY में आप सेम डे बाय करके आपको सेम डे सेल करना पड़ेगा। INTRADAY में एक बेनिफिट है, अगर आपके पास वो स्टॉक नहीं है और मार्केट गिरावट की कंडीशन में है, उस स्टॉक को सेल करके भी आप प्रॉफिट बना सकते हो। नहीं है वो स्टॉक आपके होल्डिंग में फिर भी।
तो देखिए यहाँ पे हम लोग एक INTRADAY में सेल करेंगे या तो INTRADAY में बाय करेंगे और एक बार DELIVERY में। तो यहाँ पे जुबल फूड को मैं क्लिक कर दिया हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए बाय ऑप्शन है और सेल ऑप्शन है। तो हम लोग एक बार DELIVERY में बाय कर लेंगे। यहाँ पे मैं आपको सेल वाली पोजीशन बता देता हूँ क्योंकि लोगों के लिए थोड़ा सा टफ हो जाता है। तो यहाँ पे सेल बटन पे क्लिक करना है। यहाँ पे ऑलरेडी INTRADAY में क्लिक है, ऊपर लिमिट और मार्केट है। लिमिट मतलब कि जो प्राइस यहाँ पे चल रही है उस प्राइस में आप जो है सेल नहीं करना चाहते हो। जैसे कि यहाँ पे चल रहा है छः सौ छब्बीस रुपये पचपन पैसे, कि मैं यहाँ पे छः सौ सत्ताईस में सेल करना चाहूँगा तो यहाँ पे छः सौ सत्ताईस रुपये डाल दूंगा। जब वो प्राइस आएगी तभी सेल होगा। मार्केट मतलब जो प्राइस यहाँ पे चल रही है उसी प्राइस में सेल हो जाएगा। इस तरह से आप चेंज कर सकते हैं। अब सबसे ऊपर है क्वांटिटी, यहाँ पे मैं क्वांटिटी एक सेलेक्ट कर लेता हूँ और मार्केट प्राइस में ही यहाँ पे कर दूंगा। अभी देखिए अप्रॉक्स रिक्वायर्ड मार्जिन दिखा रहा है 125, जैसे मैंने बोला था मार्जिन मिलता है तो यहाँ पे ऑलमोस्ट देखोगे तो पाँच गुना का मार्जिन मिल रहा है। यहाँ पे सेल बटन पे क्लिक कर देता हूँ, फिर वापस से कन्फर्म सेल, जैसे मैं या मैंने किया यहाँ पे। अभी देखिए ओपन में आ गया है। यहाँ पे Jubal food NSE intraday net quantity minus one, मतलब मैंने एक क्वांटिटी शॉर्ट सेलिंग किया है। यहाँ पे कितनी प्राइस में, छः सौ छब्बीस रुपये पचास पैसे में, जो कि यहाँ पे प्लस माइनस दिखा रहा है, माइनस बीस पैसे में चल रहा है, माइनस दस पैसे आ गया। अब जैसे जैसे इस स्टॉक में गिरावट आएगी मुझे प्रॉफिट होगा। तो INTRADAY में आपके पास नहीं है फिर भी आप सेल कर सकते हो, मैंने आपको लाइव दिखा दिया। तो यहाँ पे ऊपर आपको सेल करना है और नीचे बाय करना है जब मार्केट या वो स्टॉक गिरावट की कंडीशन में हो तो। तो इस प्रकार से आप जो है सेल कर सकते हैं। अब यहाँ पे मुझे टारगेट लगाना है या स्टॉप लॉस, तो टारगेट लगाने के लिए क्या करूंगा, सिंपली इसमें क्लिक करूंगा और यहाँ पे देखिए नीचे लिखा हुआ है स्टॉप लॉस और ये ऊपर लिखा हुआ है एग्जिट। एग्जिट बटन का यूज करूंगा तो वो लग जाएगा मेरा टारगेट और स्टॉप लॉस का यूज करूंगा तो वहाँ पे लग जाएगा स्टॉप लॉस। अब यहाँ पे करके देख लेते हैं। देखिए एग्जिट बटन पे क्लिक किया तो अभी मुझे प्रॉफिट कब होगा, जब वो नीचे गिरेगा। तो यहाँ पे मैं छः सौ बाईस रुपये लगा देता हूँ लिमिट में, ये जो है कन्फर्म एग्जिट। यहाँ पे जो है पेंडिंग ऑर्डर में आप देख सकते हैं कहाँ पे दिखाएगा है, पेंडिंग ऑर्डर में। क्यों? क्योंकि अभी तक ये ऑर्डर एग्जीक्यूट नहीं हुआ है, 622 आएगा तभी ऑर्डर यहाँ पे एग्जीक्यूट होगा। अभी देखिए पोजीशन में जाऊंगा तो सेम मेरी पोजीशन यहाँ पे दिखेगी। अब यहाँ से मुझे स्टॉप लॉस लगाना है तो सेम इसी में क्लिक करूंगा। अब स्टॉप लॉस में क्लिक करूंगा, क्वांटिटी एक था तो एक रहने दूंगा। और यहाँ पे जो है अब मुझे स्टॉप लॉस लगाना है, मैंने सेल किया है तो ऊपर जाएगा तभी यहाँ पे स्टॉप लॉस होगा। तो यहाँ पे छः सौ उनतीस कर देता हूँ, पहले ये ट्रिगर होगा। तो यहाँ पे ट्रिगर प्राइस जो है, ट्रिगर प्राइस भी मैं डाल देता हूँ छः सौ उनतीस रुपये, सेम रख देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे हमने सेल किया है तो अब क्या करेंगे, बाय करेंगे ताकि हमारा पोजीशन जो है स्क्वायर ऑफ हो जाए। तो यहाँ बाय में क्लिक किया और ये मैंने कंफर्म बाय कर दिया, ये मेरा ऑर्डर प्लेस हो गया। तो यहाँ पे देखिए पोजीशन में जाऊंगा तो जो पोजीशन चल रही है वो पोजीशन यहाँ पे दिखाएगा। देखिए एक रुपये अस्सी पैसे यहाँ पे प्लस में है। पेंडिंग ऑर्डर में जाऊंगा तो यहाँ पे देखिए जुबल फूड का स्टॉप लॉस भी लगा हुआ है, टारगेट भी लगा हुआ है। ऊपर दिखा रहा है बाई पोजीशन के लिए यहाँ पे जो कि छः सौ उनतीस रुपये स्टॉप लॉस लगा हुआ है और यहाँ पे छः सौ बाईस रुपये जो कि इसका टारगेट लगा हुआ है। तो इस प्रकार से आप एक साथ स्टॉप लॉस और टारगेट लगा सकते हैं INTRADAY में। तो ये हो गया। अगर मुझे यहाँ से एग्जिट करना है, इसका वेट नहीं करना है, तो भी मैं यहाँ से इसको कैंसिल कर दूंगा, कैंसिल ऑल ऑर्डर, और मैं वहाँ पोजीशन में जाके एग्जिट कर दूंगा। या अगर मुझे मॉडिफाई करना है, जैसे ये छः सौ चौबीस रुपये है, अब यहाँ पे जो है इसको मॉडिफाई करना है या तो छः सौ बाईस रुपये मुझे यहाँ पे टारगेट मॉडिफाई करना है, सिंपल इसमें क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखिए मॉडिफाई भी यहाँ से आप कर सकते हो कि छः सौ बाईस नहीं, यहाँ पे छः सौ तेईस आएगा तो निकल जाना चाहिए। तो यहाँ पे ये इस प्रकार से मॉडिफाई भी हो जाता है। तो ये तरीका हो गया मॉडिफाई करने का। अब मुझे सेम इसी पे निकालना है, मुझे वेट नहीं करना है, तो यहाँ सिंपल मैं कैंसिल ऑर्डर करूँगा, यहाँ पे सभी ऑर्डर कैंसिल हो जाएंगे। उसके बाद यहाँ पे मैं जाऊँगा, ऑर्डर में गया और यहाँ पे जो पोजीशन है इस पोजीशन में जाने के बाद यहाँ पे मैं सीधा सा एग्जिट कर दूंगा। एग्जिट करूंगा तो यहाँ पे देखिए लिमिट और मार्केट है। लिमिट करेंगे तो आप प्राइस डाल सकते हैं और मार्केट करेंगे जो प्राइस चल रही है यहाँ पे उस प्राइस में यहाँ पे एग्जिट हो जाएगा। तो इस प्रकार से ये दो रुपये साठ पैंसठ पैसे का प्रॉफिट हो गया। तो इस प्रकार से आप INTRADAY ट्रेड कर सकते हैं। अगर आपको यहाँ पे चाहिए DELIVERY ट्रेड करना है, मतलब मुझे INTRADAY नहीं करना है, आज मैं बाय करूंगा, पाँच दिन या दस दिन या बीस दिन बाद सेल करूंगा, तो यहाँ पे कोई एक स्टॉक ले लेते हैं, जैसे यहाँ पे दूसरे किसी स्टॉक में मारिको, तो मारिको पे यहाँ पे क्लिक करते हैं। सिंपल यहाँ पे बाय में क्लिक करना है। ये INTRADAY है, इस INTRADAY को यहाँ पे DELIVERY में कर देना है। DELIVERY में करने के बाद देखिए यहाँ पे क्वांटिटी आपको डालनी है, तो मैंने एक डाल दिया। लिमिट और मार्केट प्राइस है, तो लिमिट जो आप नहीं चाहते हो इस प्राइस में बाय करने के लिए तो आप उसे थोड़ा सा नीचे लगा सकते हो, जब उस प्राइस में आएगा तो बाय होगा, और मार्केट लगाएंगे तो जो प्राइस चल रही है उसी प्राइस में बाय हो जाएगा, जो कि पाँच सौ पैंतीस रुपये पचपन पैसे है। अभी देखिए मैं बाय पे कर देता हूँ, यहाँ पे मैंने बाय ऑर्डर लगा दिया, ये पोजीशन में आ चुका है। अभी आप देखोगे तो क्या लिखा है, मारिको एनएससी, उसके नीचे DELIVERY, यहाँ पे क्वांटिटी एक है पाँच सौ पैंतीस रुपये। तो यहाँ पे ये शो कर रहा है पोजीशन में, आज ये पोजीशन में शो करेगा और अगले दिन ये होल्डिंग में आ जाएगा। तो इस प्रकार से आप DELIVERY पोजीशन बना सकते हैं। यहाँ पे कोई मार्जिन नहीं मिलता DELIVERY में, इस बात को ध्यान रखिएगा। अब यहाँ से इसको एग्जिट करना है तो सिंपली आप इसमें क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे एग्जिट करेंगे तो यहाँ पे एग्जिट हो जाएगा। अभी देखिए ये मार्केट में कर देता हूँ तो ये मार्केट में एग्जिट हो गया। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से जो है आप INTRADAY हो या तो DELIVERY हो, स्टॉक को बाय कर सकते हैं, सेल कर सकते हैं। INTRADAY में आपके पास नहीं है फिर भी उस स्टॉक को सेल कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये वीडियो देखने के बाद I hope आपको पूरा डाउट क्लियर हो गया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching video.